हेलो दोस्तों, दोस्तों आज भी भारत में बहुत सारे लोगों को अपने अधिकारों के बारे में नहीं पता होता है, इसलिए बहुत बार उनको कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है और वे बेवड़ परिशान किया जाते हैं। आज मैं आपको बीस ऐसे अधिकार बताने वाला हूँ जो आपको जरूर पता होना चाहिए एक ड्राइविंग करते समय यदि आपके एक साओ मिललीटर्स ब्लिड में अलकुहल का लेवल्टीज मिलग्राम से ज्यादा मिलटा है तो पुलिस आपको मोटर वाहन आक्ट उनीज 188 सेक्षन 145 से दो साओदों के तहट बिनना किसी वारंट के गिरफटार कर सकती है दो पुलिस किसी भी महिला को शाम 6 बजे बजे के बाद और सुबह 6 बजे बजे से पहले किसी भी महिला को गिरफटार नहीं कर सकती आपराधिक प्रक्रिया समहिता सेक्षन 46 के तहट भार से लेकर एक साल तक की जेल हो सकती है चार भारतिये सरे उस अधिनिया में 1887 के तहत भारत के प्रतेक नागरे को यह अधिकार है कि वे है भारत के किसी भी होटेल में चाहे वे 5 स्टार ही क्यों ना हो फ्री में पानी पी सकता है और वाश्रूम का इस्तिमाल कर सकता है यदि अधिनियम 2005 के तहत यह गैर कानूनी नहीं होगा और इन दोनों से पैदा होने वाली संतान भी गैर कानूनी नहीं होगी इसके अलावा संतान को अपने मातापिता की संपती में हक भी मिलेगा साथ पुलिस एक 1861 के तहट कोई भी पुलिस अधिकारी हमेशा ड्यूटी पर रहता है चाहे उसने युनिफार्म पहनी हो या नहीं यदि कोई व्यक्ति उस अधिकारी से कोई शिकायत करता है तो वेह यह नहीं कह सकता कि वेह ड्यूटी पर नहीं है और उसकी मदद नहीं कर सकत क्यूंकि वे हमेशा ज्यूटी पर रहता है आठ मातिर्त्व लाब अधिनियम 1961 के तहट कोई भी कमपनी किसी भी गर्भवती महिला को नौकरी से नहीं निकाल सकती यदि कोई कमपनी ऐसा करती है तो उसे अधिक्तम तीन साल तक की सजा हो सकती है नौ टेक्स्ट उलंगन के मामले में करवसूल अधिकारी को आयो कर अधिनियम 1961 के तहट आपको गिरफ्तार करने का अधिकार है लेकिन गिरफ्तार करने से पहले उसे आपको नोटिस भेजना पड़ेगा केवल टैक्स कमिर्शनर यह फैसला करता है कि आपको कितनी देर तक खिरासत 10. हिंदू मैरे जैक की धारा ते रहा के तहट कोई भी पतिया पत्नी कोट में तलाक के लिए अरजी दे सकता है यदि उसके पास निम्न कारण है तो शादी के बाहर शारीरिक रिष्टा बनाना शारीरिक वमानसिक प्रतारना नपुन सकता बिना बताए छोड़कर जाना हिं मोटर वाहन अधिनियम की धारा 1139 में वाहन चालकों को हेलमेट लगाने का प्रावधान है लेकिन ट्राफिक पुलिस के द्वारा गारी या मोटर साइकल की चाबी निकालना बिल्कुल ही गेर कानूनी है इसके लिए आप चाहे तो उस कॉनस्टेबल या अधिकारी के खिला कानूनी कारेवाई करवा सकते हैं 12 दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि यदि आपका गैस सिलेंडर खाना बनाते समय फट जाए तो आप जान और माल की भरपाई के लिए गैस सिलेंडर कमपनी से 40 लाक रुपे तक की डिमांड कर सकते हैं यह राशी आपकी मदद के रूप में दी जाती है 14 आपको जानकर ताज़ुब होगा कि यदि आप किसी कमपनी से किसी त्योहर के मके पर कोई गिफ्ट लेते हैं तो यह विदेशी हमस्दान नेमन अधिनियम 2010 के तहत रिश्वत की श्रेणी में आता है इस जुर्म के लिए आपको सजा भी हो सकती है 15 रहा यदि आपका चालान बिना हेलमेट या किसी अन्यकारण से काट दिया जाता है तो मोटर वाहन संशोधन विदेयक 2016 के तहत फिर दोबारा उसी अपरात के लिए उसी दिन आपका चालान नहीं काट आजा सकता अधिक्तम खुद्रा मूल्य अधिनियम 2014 के तहत कोई भी दुकानदार किसी उत्पाद के लिए उस पर अंकित अधिक्तम खुद्रा मूल्य से अधिक रुपे नहीं मांग सकता लेकिन उभोगता अधिक्तम खुद्रा मूल्य से कम पर उत्पाद खरीदने के लिए आपका मालकिया ओफिस आपको सैलरी नहीं देता है तो परिसीमा अधिनियम 1964 के तहट आप उसके खिलाफ तीन साल के अंदर कभी भी रिपोर्ट दर्ज करा सकते हैं. लेकिन यदि आप तीन साल के बाद रिपोर्ट दर्ज कराते हैं तो आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा 18. यदि आप सारवजनिक जग्धों पर गंधी गतिविधी करते हुए पकड़े डाते हैं तो आपको भारतिय डंड सम्हेता की धारा 294 के तहट तीन महीने तक कीकट भी हो सकती है। परंतु गंधी गतिविधी की कोई सपष्ट परिभाशा नहीं होने के कारण पुलिस इस कानून का दुरुपयोग भी करती है 19. यदि आप हिंदू है और आपके पास आपका पुत्र है या पुत्र है तो हिंदू गोद लेने और रखरखाव अधिनियम 1956 के तहट आप किसी द हिली में रह रहे हैं तो आपका मकान मालिक आपको बिना नोटिस दिये जबरन मकान खाली नहीं करवा सकता दोस्तों उमीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी आप अपने अधिकारों का सही जगह पर सही समय पर इस्तिमाल करेंगे क् किसी अधिकार का कभी इस्तिमाल किया है हमें कमेंट में बताने का प्रयास करें